नमस्कार, मैं हूं अशोक वर्मा, आप देख रहे हैं TV20 NEWS। अपने अपने क्षेत्रों की खबरों को देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ। अब शुरुआत करते हैं खबरों की तरफ।
वेदान्ता इंटरनेशनल स्कूल में काफी दिनों बाद बच्चों के स्कूल आने से विद्यालय परिसर में काफी चहल पहल नजर आई। सर्वप्रथम कोरोना गाइडलाइन का पालन करते हुए बच्चों को टीका लगाकर पुष्प वर्षा कर चॉकलेट देकर कक्षा में प्रवेश कराया गया। बच्चे काफी खुश और प्रसन्नचित्त नजर आ रहे थे। प्रबंधक निदेशक ने बच्चों से उनके घर पर रहने के बारे में पूछा कि बच्चों घर से पढ़ाई कैसी लग रही थी। सभी बच्चों ने एक स्वर में कहा कि सर घर पर एकदम अच्छा नहीं लग रहा था। तब प्रबंधक निदेशक शिव गोविंद सिंह ने कहा कि बच्चों सबकी पूर्ति संभव है, लेकिन समय की पूर्ति संभव नहीं है। पिछले लगभग दो सालों से आपका समय नुकसान हुआ है, उसकी पूर्ति तो संभव नहीं है, लेकिन फिर भी अपनी कठोर मेहनत और लगन से उसकी भरपाई काफ़ी हद तक आप कर सकते हैं। आपके पास जो बचा हुआ समय है उसमें पूरा जी जान लगाकर पढ़ाई करें। पढ़ाई के दौरान जो भी परेशानी हो उसको अपने class teacher, subject teacher, principal से पूछकर दूर करें। शहीदों को याद करते हुए दो मिनट का मौन रखकर उन शहीदों के लिए ईश्वर से प्रार्थना किया गया। कार्यक्रम की संचालिका नीलम चौहान ने अनिता सिंह, सोनम सिंह, इर्ताज निषाद, बबीता, अर्चना श्रीवास्तव सहित तमाम लोगों, कर्मचारियों को धन्यवाद दिया।